प्रभु यीशु मसीह के पवित्र नाम में आप सबों को मेरा नमस्कार। मैं Saji Bhilaiwala. पिछले दस दिनों से संदेश भेजना संभव नहीं हो पाया, माफ़ी चाहता हूँ। कुछ व्यक्तिगत और पारिवारिक व्यस्तताएँ थी। आप सबों की प्रार्थनाएँ हमारे साथ थी। तहे दिल से धन्यवाद देना चाहता हूँ और आशा करता हूँ कि आप भी स्वस्थ और सुरक्षित हैं। चार पाँच दिन पहले की घटना है। अपने नए घर में फ्रिज को रखने की कोशिश कर रहे थे हम लोग। दरवाज़ा संकरा था, इसलिए फ्रिज के दरवाजे को खोलना पड़ा और बड़ी मुश्किल से पाँच छह लोग मिलकर उसे अंदर ले गए। बड़ी जद्दोजहद थी। इस जद्दोजहद को मैं अपने एक मित्र से बता रहा था। बातचीत के दौरान तीन चार बार मैंने कहा, दीवार को कुछ नहीं हुआ, खरोच भी नहीं आई। बार बार दीवार के बारे में सुनकर मेरा दोस्त झुंझला गया। वो बोल पड़ा, भाई मेरे, फ्रिज तो ठीक ठाक है ना, पचास डॉलर में दीवार की खरोच मिट जाएगी, पंद्रह हजार के फ्रिज पर ध्यान दो। उसने मुझे ये बात आधे मजाक में आधे डांटने के लहजे में कहा, लेकिन इस बात की सीरियसनेस को मुझे जब समझ में आया तो मुझे लगा कि ये बहुत बड़ी बात कह दी उसने। कई बार हम ऐसे हो जाते हैं, हम भूल जाते हैं कि ज़्यादा कीमती क्या है, हमें किन चीज़ों को तवज्जो देनी चाहिए। अंग्रेजी में बड़ा अच्छा शब्द है उसके लिए, प्रायोरिटी। हिंदी में बोलते हैं प्राथमिकता। हमारी प्राथमिकता क्या है जीवन में? कई बार हमारे लिए नौकरी, जायदाद, पैसा, ये सब प्राथमिकताएँ हो जाती है, जबकि जीवन में इन सबसे ज़्यादा कीमती चीज़ें हैं जिन्हें हम ध्यान नहीं देते। हमारा परिवार, हमारा स्वास्थ्य, हमारा आत्मिक जीवन इन सबसे ज़्यादा कीमती है। हम लोग भूल जाते हैं कि हमारी प्राथमिकता किन बातों पर होनी चाहिए। एक नौकरी चली गई तो दूसरी आ जाएगी, थोड़ा पैसा नष्ट हो तो फिर से कमाया जा सकता है, लेकिन पैसों के चक्कर में अगर हम अपने परिवार को खो बैठे, अपने स्वास्थ्य को खो बैठे, तो वापस पाना मुश्किल हो जाएगा। चंद चांदी के टुकड़ों के लिए चरित्र को गिरवी रखना कहाँ की बुद्धिमानी है।
हमारा स्वास्थ्य, हमारा परिवार, हमारा आत्मिक जीवन, हमारा चरित्र, ये सब मायने रखते हैं जीवन में। प्रभु यीशु ने अपनी शिक्षाओं में इस बात पर जोर दिया है। खोई भेड़ के दृष्टांत में जब चरवाहा निन्यानवे भेड़ों को छोड़कर एक भेड़ को ढूँढने जाता है, तब उस वक्त की प्राथमिकता वो खोई हुई भेड़ थी, क्योंकि वो खतरे में थी, बाकी निन्यानवे सुरक्षित बाड़े में थी। ये सच है कि वो निन्यानवे को छोड़कर एक के पीछे जाता है। इसका अर्थ ये नहीं कि वो उस एक से अधिक प्यार करता है। वो भेड़ जिसे कोई जंगली जानवर मार सकता था, वो भेड़ जिसे जो किसी खाई में गिरकर जख्मी हो सकता था, वो भेड़ जो शायद बाहर की गर्मी सर्दी बर्दाश्त नहीं कर पाता था, उसे बचाना ज्यादा जरूरी था। मत्ती की इंजील अध्याय 16 आयत 26 में प्रभु यीशु पूछते हैं, यदि मनुष्य सारे जगत को प्राप्त करे और अपनी आत्मा की हानि उठाए तो उसे क्या लाभ होगा? या मनुष्य अपने प्राण के बदले में क्या देगा? प्रियो, हमारा प्राण, हमारा आत्मिक जीवन, परमेश्वर से हमारा प्रेम, परमेश्वर से हमारा संबंध, हमारी प्राथमिकता ये होनी चाहिए। मत्ती की इंजील अध्याय 6 आयत 25 में प्रभु यीशु पूछते हैं, इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ कि अपने प्राण के लिए यह चिंता न करो कि हम क्या खाएँगे और क्या पिएँगे, और न अपने शरीर के लिए कि क्या पहनेंगे। क्या प्राण भोजन से और शरीर वस्त्र से बढ़कर नहीं? प्रियो, आज वक्त है सोचने का, हमारे लिए प्राथमिकता क्या है, हमारे लिए बड़ी चीज क्या है? इस संसार की अभिलाषाएँ, कुछ दिन तक साथ रहने वाला धन, या फिर हमारा अनंत जीवन। आमीन।